क्लास में बहुत से बच्चों को बुक्स नहीं पढ़ने ही आती है ठीक है तो प्रॉब्लम ये है कि बुक्स क्यूं नहीं पढ़ने ही ठीक है आप किताब क्यूं नहीं पढ़ते हों सबसे पहले हमें इस समस्या को समझना है ठीक है किसी भी भाषा को सीखने के लिए उस भाषा में जितने भी अक्षर है ठीक है चाहे वो हिंदी हो चाहे वो इंग्लिश हो या कि संस्कृत हो या कोई भी भाषा हो जो भी भाशा होती है वो आवाजों पर आधारित होती है और जो आवाजे होती हैं उनको हम अक्षरों का रूप देते हैं और हम किताब क्यों नहीं पड़ पाते हैं क्योंकि हमें इनी अक्षरों का ज्यान नहीं होता है आवाजों का अक्षरों का और उन अक्षरों की बनावट का अब हिंदी में देखिए सबसे जरूरी क्या है वाण माला क्या जरूरी है वाण माला अब वाण माला जो होती है वो खाली एक पेज की होती है ये देखे ग्रीन बोर्ट पे मैंने बॉर्ण माला लिखी है अगर आप इसको देखोगी आपकी किताब में एक पेज में आ जाएगा सिर्फ इसी एक पेज को आपने सही से नहीं सीखा इसी लिए आप किताब नहीं पढ़ा रही है आपने टीन सालों में इतनी सारी कॉपी भड़ी इतनी पेंसिल यूज करी ठीक है? लेगिन फिर भी आप नहीं पढ़ा रहे हो लिख लेते हो आप देखे लिख लोगे लेगिन किताब में ही पढ़ा रहे हो तो क्या दिक्कत है? दिक्कत ये है कि आप अक्षरों की पहचान नहीं कर पा रहे हो उनकी आवाजें नहीं समझ पा रहे हो तो सबसे जरूरी क्या है? अक्षरों की पहचान, उनकी आवाजें, उनकी बनावड तो कुछ भी लिखने से पहले आपको ये समझना है तो सिर्फ सभी बच्चों को एक पेज सीखना है और वो एक पेज क्या है वार्ण माला तो कि सभी बच्चों को हिंदी की किताबे पढ़ने आनी चाहिए और कैसे पढ़ने आएगी जब आपको वार्ण माला का ज्यान होगा अब देखें यहां ग्रीन बोर्ट पे मैंने बहुत सारे अक्षर लिखे हैं अगर किसी बच्चे को अक्षरों की पैचान नहीं है तो मैं कहीं बर्णी किसी भी वार्ण पर उगली रखूंगे वो नहीं पैचान पाएगा जैसे मैंने यहां पे उगली रखी अगर आपको इस लिए सभी बच्चों को अक्षरों का व्यान होना चाहिए और इंग्लिश में जो आपके लिटर्स हैं अगर आपको यह आ गया तो बुक रीडिंग आपकी बहुत भी आसान हो जाएगी ठीक है